Hello everyone, आज हम लोग discussion करेंगे criminology. Criminology क्या होता है? इसके natures क्या है? इसके scope क्या है? इसकी classification क्या होती है? इसकी definition क्या होती है? इसको हम लोग बहुत deeply ही discussion करेंगे. सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि criminology जो है कौन-कौन से word से लिलकर बना हुआ है, कौन-कौन से language से इसे लिया गया है. तो criminology वो हिंडी में हम लोग कहते हैं अपराध हसास्ति. ये दो word से मिलकर बना है. Crimin, जो कि Latin language जिसका meaning होता है किसी को दंड देना, मिंज किसी को punish करना. And second जो word है, वो है lozia. Lozia जो कि Greek language से लिया गया है और इसका meaning होता है reason, कारण. कि किसी वेक्ति को जो punish किया जा रहा है, किस reason से किया जा रहा है, ये आपका criminology का meaning निकल के आता है. तो यहाँ पर बहुत सारी criminologist ने बहुत सारी definition दी है. लेकिन यहाँ पर डॉक्टर केनी ने बहुत ही अच्छा बात बताया है, कि अपराद सास्त्र जो है एक ऐसा विज्यान है, कि जो कि अपराद की कारण, reason, उसका visualization में इसकी analysis करना, और उसका निवारण में कैसे settlement करना है, उसको बताता है. आप बहुत ही इसको difficult way में ना लेतेंगे, हम लोग चलते हैं यहाँ पर एक example के थू समझते हैं, कि यह हमारा example हो जाता है, A एक accused है, and B एक victim. अब हम लोग इसको जानते हैं, कि जैसे A ने B को क्या किया, कि गोली मारा, गोली मारता है, तो B क्या होती है, B की मृत्य हो जाती है, A हमारा हो गया accused, and B हो जाता है victim. तो यहाँ पर, accused में किस region से, किस region से B वैक्ति को गोली मारा, और B वैक्ति जो है किस आधार के विक्तिम बना तो इसको हम लोग एक बहुत ही अच्छा डेफिनेशन हो जाता है क्रिमिनल लॉजी इन इस दा इन डेफ्ट स्टडी ऑफ प्राइम्स एज वेल एज क्रिमिनल्स क्रिमिनल्स की भी डेफ्ट स्टडी की जाएगी तो इसका भी एक तरीके से डेफ्ट स्टडी किया जाएगा तो अगर हम लोग इसका निचोर निकाले कि क्रिमिनो लॉजी आखिर जो है होता क्या है तो क्रिमिनो लॉजी जो है जैसे कि किस तरीके के क्राइम किया गया है क्रिमिनल्स बिहेवियर मिन्स की क्राइम करने वाले क्रिमिनल है उसका बिहेवियर देखा जाएगा वो किस सरकम्टांसिस में वो क्राइम करता है उसको देखा जाएगा and उसकी influences क्या होती है उसको देखा जाएगा and cause of crime means कि crime का क्या कारण है क्या कारण की वज़े से वो जो है crime किया गया क्या mental है या फिर biological है या फिर हम कह सकते हैं कि क्या social कारण को नहीं है इसकी वज़े से जो crime है जो किया गया and big point जाता है study of matter उस matter की study भी की जाएगी depth study की जाएगी means कोई crime किया जा रहा है तो crime की एक तरीके से कहा जाए कि analysis करना यह हमारा हो जाता है criminology अगर हम natures की बात करें तो natures बहुत ही आसान में हम लोग समझते हैं नेचर से ही हो जाता है कि कोई ग्राइम है उसको किस तरीके से किया गया है उसकी कारण क्या है क्यों किया गया है आखिर वह वैक्ति जो है victim की विक्टिम बनने का कारण क्या है मतल मेंज कि एक क्राइम को होने की जो भी रीजन है जो भी एक्क्यूस के द्वारा जो किया जा रहा है एक्क्यूस का है या फिर विक्टिम का है एक तरीके से कहा जाए कि अगर हम लोग उसकी इसकोप के बारे में यह देखे तो इसकोप यही है कि जो हमारे जो क्रिमिनोलोजिस्ट है उनका कहना है कि हम लोग जो है अगर हम क्लाशिफिकिशन आफ क्रिमिनोलोजिस्ट की बारे में बात करें तो क्लासिफिकेशन और क्रिमिनलोजी जो है जो डॉक्टर डबलू ए वॉंगर की दुबारा सिक्स तरीके की क्लासिफिकेशन दिये गए है इसको हम लोग को समझना बहुत जरूरूर है क्योंकि अगर हम लॉंग टॉर्म की कोश्चन जो है अक्सर जो है एक्जाम में पूछी ज जो है जो है मरोग को खेंगा देटेटा है मियस्ट कारता है आख इसके प्योने शुर्द सब्राइटा जो रोग्याए हाए विक ऍष्व प्रूं कि और सब्स्कियों कि आख बंजाता है को अक्सु घुना पर 15 कि बॉन कटुए सब्वार्टि एक शिप्रेंट के दूरा ना पिजाब फेकने की वज़े से एक crime commit हो जाता है, तो यह क्या हो एमोशन की वज़े से एक crime commit हुआ, तो यह आपका criminal psychology हो गया And second हो जाता है criminal anthropology, यह आपका physical appearance, जैसे कोई वेक्टी जन्म लेता है, तो वो जो है किसी का नाख पेड़ा होता है, या भी बहरा होता है, गूंगा होता है, तो वो उसे समाज से बहिस्कृत कर दिया जाता है, यह भी एक reason होता है crime होने का, यह भी एक reason होता है, मिल्स कि आपको जो है भरी सभा में को भी बोल देता है कि आप बिकलांग हो, अपंग हो, आपको यहाँ पे रहना ने चाहिए था, समाज से आपको भाहिस्पिर्ट कर दिया जाता है, तो यह भी एक दिरिष्टी से सभी वेक्टी उसे देखते है, तो यह भी एक crime होने का reason होता है, and third point होता कि हमारे घर के सामने कोई भी वेक्टी जो है, बहुत ही अमीर वेक्टी है, उसके पास उसकी घर की जो महिलायन है, बहुत सारे ज्वैलरी से लदी हुई होती है, या पिर हम कर सकते हैं, उनके पास गाड़ी है, बंगला है, सारे चीज है, तो हम जो गरीव वेक्टी होते है जो छोड़े-चुटे वैक्ति होते हैं, सोचते हैं कि ये वैक्ति के पास इतनी सारी income है, क्यों ने इसकी घर में डाका डाला जाया, क्यों ने इसकी घर में चोरी किया जाया, तो मैं भी एक अमीर वैक्ति बन जाऊँगा यह बन जाऊँगा, यह हम कह सकते हैं तो यहां पर यह भी society भी depend करता है कोई क्राइम होने के लिए यहां पर एक point आजाता है, fourth point आजाता है philology means कि कोई crime होता है उसको कैसे punish किया जाता है यह भी एक point हो जाता है means कि जैसे for example rape होता है यह पिर हम कह सकते हैं कि murder होता है तो किस तरीखे से उसे punish किया जाता है यह भी एक classification हो जाता है criminology का and quick point आजाता है criminal psycho psycho neuro pathology for example जैसे कि यहां पर color हो जाता है color है या फिर आप कह सकते depression है यही matter करता है for example जैसे कि कोई व्यक्ति जो है black color का है या पिर कह सकते कोई व्यक्ति जो है brown color का है अपने आपको सोचता है कि गोरे लोगों में मैं कैसे manage कर पाऊंगा या फिर depression हो सकता है किसी वेक्ति को mental depression हो किसी वेक्ति को social depression हो किसी वेक्ति को biological depression हो तो यह भी a crime commit करने का एक classification हो जाता है एंड फिर्फ पॉइंट के बात आता है six point six point आता है victimology यहां पर बहुत ही ध्यान देनी की बात है आप अगर मेरी बातों को ध्यान समझेंगी तो आपको बहुत ही अच्छे से आसानी से आपको समझेंगा जाया victimology जो है पहले जो है classification of criminology में नहीं था इसे बान में एड किया गया है for example इसको हमें example के चुरू समझते हैं एक accused for example जैसे कि A वेक्ति ने क्या किया B वेक्ति का rape कर दिया क्यों रहे हुए तो यहाँ पर गभार य। वेक्ति का क्यों रहे हुए क्योंकि असने क्या है कि छोड़े escort पहल के और य। बहार जा रही है तो यह वेक्ति क्या करता है कि उसके उपर ऐट्रैक्ट हो जाता है attraction लेटा है तो उसमें जो हमारे जो जज लोग थे या फिर जो एड़ोकेट थे उन्होंने एक दलील दी इसमें कहा था आपको पता हुआ कि एफी सिंग जो है बोए थे कि मर्शी पेटिशन डाल की और उन्हों की जो जो फासी की सजा दी गई थी उसको पोस्पोर्ण करने का काम किया था तो उनके दुबारा एक दलील दी गई थी कि बस में जो है निर्भिया और उसका जो बॉइप्रेंड है वो लोग क्या कर रहे थे कि कुछ पर्सनल बाते जो है अपने आप से कर रहे थे एंड मिंस थो रहता है कि इसको अधरवाइस मत लीजेगा कि प्याद हरी बाते कर रह पिद्र नहीं बत्ते लेकिन उन्होंने एकटरब करने की पोसिस की तो यहां पर जो निर्गया थी विटिम की तो विखिम भी कभी क्या होता है गोगने करने के लिए एक रीजन होती है तो यहां पर क्लासिफिकेशन बॉफ क्रिम्नलोजी के लिए विक्तिम को भी इसने आड़ किया गया है अगकल इसे आड़ किया गया है फिर पहले नहीं था अब अप्रप्प्रिश्य हो गया उसकी जो बॉर्स